जय हिंद दोस्तों, आज आप लोगों के सामने भूगोल में एक नया टॉपिक के साथ महाद्वीपों एवं महासागरों की उत्पत्ति के विषय में हम लोग लोग आज डिस्कस करेंगे। देखिए, पृथ्वी की उत्पत्ति हो जाने के पश्चात जब पृथ्वी की उत्पत्ति हो जाती है, अर्थात जब ये सूर्य से पृथ्वी छिटक कर अलग होती है, उस समय ये गर्म एक लावा के रूप में ये संपूर्ण पृथ्वी थी। संपूर्ण पृथ्वी एक गर्म लावे के रूप में थी। कुछ समय के बाद गैसों के क्रिया के द्वारा वर्षा होती है, सैकड़ों वर्षों तक वर्षा होती रहती है। धीरे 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 पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो भी शांत हो जाता है और संपूर्ण पृथ्वी ये जलमग्न हो जाती है। लेकिन जो पृथ्वी के जो उठा हुआ जो भाग है वो ऊंचाई में जो स्थित है उसे पेंजिया कहा जाता है। अर्थात पृथ्वी के उत्पत्ति हो जाने के पश्चात पृथ्वी में मात्र दो भाग थे। पहला भाग था पेंजिया और दूसरा भाग था पैंथालासा। पेंजिया उस भाग को कहा गया जो स्थलखंड से घिरा हुआ था, अर्थात वह स्थलखंड जो पृथ्वी पर ऊंचा स्थान था उसको पेंजिया कहा गया, और जो निम्न स्थान था जो पृथ्वी की चारों ओर जो जल से घिरा हुआ था उसको कहा गया पैंथालासा। कुछ समय के बाद सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, दोनों के आकर्षण शक्ति के कारण जो है इनमें तनाव उत्पन्न हुआ। टर्सरी युग में पेंजिया के दो टुकड़े हो गए, अर्थात एक उत्तर की ओर दूसरा दक्षिण की ओर। जो उत्तर की ओर गया उस पृथ्वी के पेंजिया के टुकड़े को अंगारा लैंड कहा गया, और जो दक्षिण की ओर गया उस पेंजिया के टुकड़े को गोंडवाना लैंड कहा गया। जब ये दोनों इस पेंजिया के टुकड़े होने के बाद जब ये दोनों भूभाग अलग हो गए, एक उत्तर की ओर चला गया और दूसरा एक जो दक्षिण की ओर चला गया, तो जब ये दोनों भागों ने एक एक अपनी अपनी दिशा तय कर ली, तो जो ये पैंथालासा का जो जल था वो जल जो है इकट्ठा होकर सीधे बीच में इसके भर गया। वो जो निम्न स्थान डेवलप हो गया, विकसित हो गया, उस निम्न स्थान को जहां जल भर गया उसे टेथिस सागर के नाम से जाना गया। क्या कहा गया? टेथिस सागर कहा गया। अर्थात जब अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड उत्तर और दक्षिण की ओर गया तो इसका पैंथालासा का जो जल है वो बीच में इसके समा गया और उस जल की राशि को क्या कहा गया?
टेथिस सागर कहा गया। कुछ समय के बाद पुनः सूर्य और चंद्रमा का आकर्षण बल चलता रहा जुरैसिक पीरियड में, जुरैसिक काल में। जुरैसिक काल कौन सा काल है? डायनासोर का काल। अर्थात डायनासोर की उत्पत्ति किस काल में हुई थी, ये क्वेश्चन पूछा जाया करता है। जुरैसिक पीरियड में हुई थी। उस समय जुरैसिक पीरियड में ये जो आपका अंगारा लैंड था और ये गोंडवाना लैंड जो दक्षिण की ओर गया था, अंगारा लैंड पुनः तीन टुकड़ों में बट गया। कितने टुकड़ों में बट गया? तीन टुकड़ों में बट गया, एक और ये दो, तीन। इसी प्रकार गोंडवाना लैंड भी तीन टुकड़ों में बट गया, ये एक, ये दो और ये तीन। अंगारा लैंड जब तीन टुकड़ों में बना तो उसी अंगारा लैंड से नॉर्थ अमेरिका, यूरेशिया और पैसिफिक अर्थात प्रशांत प्लेटों की स्थापना हुई, निर्माण हुआ। इसी प्रकार गोंडवाना लैंड के जब तीन टुकड़े हुए तो उससे क्या हुआ? साउथ अमेरिका, अफ्रीका और इंडो ऑस्ट्रेलिया का निर्माण हुआ। इस प्रकार देखिए दोस्तों कि छह महाद्वीपों की रचना हुई। इस सिद्धांत को विद्वान वेगनर ने जो है इसको डिफाइन किया था। उन्होंने कहा था कि महाद्वीपों की जो उत्पत्ति हुई है वो विस्थापन के कारण हुई है, इसलिए इस संपूर्ण सिद्धांत को महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत भी कहा जाता है, जो वेगनर ने दिया है। विद्वान वेगनर ने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के द्वारा ये बताने का प्रयास किया है कि संपूर्ण महाद्वीपों को जो उत्पत्ति हुई है वो विस्थापन के कारण हुई है, सूर्य और चंद्रमा के आकर्षण बल के कारण। इनमें टुकड़ों में ये बट गए हैं। अंगारा लैंड का निर्माण हुआ, गोंडवाना लैंड का निर्माण हुआ और अंगारा लैंड पुनः तीन भागों में बट के नॉर्थ अमेरिका, यूरेशिया और प्रशांत प्लेटो में डिवाइड हो गया और Angara Gondwana land South America, Africa और इंडो ऑस्ट्रेलियाई प्लेटो में विभाजन हो गया। और इस प्रकार आप जब देखेंगे गौर से देखिए तो आप लगेगा ये जो मैंने आपको बताया है ये पूरा आपका विश्व का मैप ही विकसित हुआ है। जैसे आप देखते हैं ये नॉर्थ अमेरिका, तो आप जब विश्व के मैप में देखेंगे तो नॉर्थ अमेरिका के जस्ट नीचे साउथ में साउथ अमेरिका ही है। जैसे यहाँ पर आप देख लीजिए ये आपका नॉर्थ अमेरिका है और नॉर्थ अमेरिका के जस्ट नीचे क्या है, ये साउथ अमेरिका है। इस प्रकार देखिए आप ये पूरा विश्व का मैप डेवलप हो गया है। इसी प्रकार अब आगे बढ़ेंगे, इसके नॉर्थ अमेरिका के जस्ट बगल से यूरेशिया है, तो यूरेशिया ये यूरोप हो गया और ये हो गया एशिया, तो ये यूरेशिया का भाग हो गया।
यूरेशिया के जस्ट नीचे क्या है? अफ्रीका। यूरेशिया के जस्ट नीचे क्या है? ये अफ्रीका हो गया, महाद्वीप का, का निर्माण हुआ। इसी प्रकार प्रशांत पैसिफिक प्लेट, ये अत्यंत भारी और बड़ी है, विशालकाय है। तो विशालकाय और अत्यंत भारी होने के कारण ये जो है पानी में डूब गई है, इसलिए जो है यहाँ पर प्रशांत महासागर का निर्माण हुआ। और या आप जब देखेंगे तो आपका यूरेशिया, एशिया के जस्ट आप पूरब तरफ जब देखते हैं तो प्रशांत महासागर का विस्तार पाया जाता है। और प्रशांत महासागर के से लेकर ये जस्ट नीचे इंडो ऑस्ट्रेलिया, ये पूरा जो भाग है इंडो ऑस्ट्रेलिया का भाग माना जाता है। इस प्रकार ये छह प्लेटों का निर्माण हुआ। अर्थात जो महाद्वीपों के जो उभरे हुए भाग होते हैं उन्हीं को प्लेट कह दिया गया। और सातवीं प्लेट आपकी अंटार्कटिका प्लेट है जो सबसे साउथ में है। इस प्रकार सात महाद्वीपों का निर्माण हुआ। और जैसे ही सात महाद्वीपों का निर्माण हुआ तो चार महासागरों का खुल गए, अर्थात निर्माण हो गया। कैसे हुआ देखिए, अर्थात नॉर्थ अमेरिकी प्लेट और ये साउथ अमेरिका, ये जब ये दोनों अलग हो गए, ये दोनों अलग हो गए तो यहाँ पर देखिए अटलांटिक महासागर अंग्रेजी के यस आकार का इसका निर्माण हो गया। ये आपका क्या है? अटलांटिक महासागर। इसको क्या कहते हैं? अटलांटिक महासागर, या इसको अंध महासागर भी कहा जाता है। ये इंडो ऑस्ट्रेलियाई प्लेट, ये इंडो ऑस्ट्रेलियाई प्लेट के उत्तर दिशा के जाने के कारण जो है इस पूरे एरिया में हिंद महासागर का निर्माण हो गया। इसका हो गया हिंद महासागर का निर्माण हुआ। और क्योंकि पैसिफिक प्लेट प्लेट इतनी भारी और विशालकाय है कि यहाँ पर निम्न जल का निर्माण हुआ और विश्व के मैप के दोनों तरफ जो है प्रशांत महासागर का निर्माण हुआ, तीसरा। और चौथा, ये वृत्ताकार दिशा में उत्तर की ओर जो है आपका जो है आर्कटिक महासागर का निर्माण हुआ। क्यों? क्योंकि यूरेशियाई प्लेट दक्षिण दिशा की ओर जा रही थी, इसलिए ये महासागर का निर्माण हो गया। इस प्रकार चार महासागर और सात महाद्वीपों की रचना हुई। धन्यवाद।